हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे Tata Power के शेयर के बारे में। Tata Power में दोस्तों फ्राइडे के सेशन में कह सकते हैं कि फिर से गिरावट देखने को मिली। बाजार जिस प्रकार से नीचे आता हुआ देखने को मिला, Tata Power का काउंटर भी डेफिनेटली यहाँ पर प्रेशर में ही काम करता हुआ देखने को मिला। शेयर फिर आपको देखने को मिलेगा वो दो सौ बत्तीस, दो सौ तैंतीस रुपये की रेंज में वापस से ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। तो इस वीडियो में यही बात करेंगे कि क्या यह सही मौका है, क्या अच्छा मौका है खरीदारी करने का, या फिर यहाँ से और गिरावट बन सकती है। पहले दो सौ बीस रुपये आता हुआ देखने को मिलेगा या फिर दो सौ पचास रुपये आता हुआ देखने को मिलेगा। एंड जो भी देखिए स्टॉक के ऊपर अपडेट्स आए उसके बारे में तो हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो अनडाउटली काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। फ्रेंड्स, चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। सो फ्रेंड्स, Tata Power फ्राइडे के दिन आपको पूरे पाँच रुपये अस्सी पैसे गिरता हुआ देखने को मिला। सबसे बड़ी दिक्कत वाली बात तो क्या हुई कि डेज लो की तरफ बंद होता हुआ देखने को मिला। दो सौ बत्तीस रुपये का डे लो है एंड स्टॉक की जो क्लोजिंग आपको आती हुई देखने को मिली वो आती हुई देखने को मिली दो सौ बत्तीस पंद्रह पे। सो गिरावट जो थी वो डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा हावी होती हुई देखने को मिली। और लास्ट वीक स्टॉक में आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट पॉइंट एट फाइव परसेंट की बढ़ोतरी देखने को मिली। ये लेवल तक गया बट अगेन वही था कि क्रॉस नहीं कर पाया, गिरावट आ गई, फिर शेयर नीचे आ गया। तो Tata Power के शेयर होल्डर्स डेफिनेटली अभी कह सकते हैं अच्छा टाइम तो आपके लिए यहाँ पे नहीं आता हुआ देखने को मिल रहा है, बिकॉज मार्केट में तेज़ी आई, लेकिन Tata Power का काउंटर डेफिनेटली काफ़ी सुस्त ट्रेड करता हुआ देखने को मिला। वो लेवल्स पे बार बार आपको अटकता हुआ देखने को मिला और जो ब्रेकआउट का हम यहाँ पर वेट कर रहे थे अनडाउटेडली वो अभी तक आता हुआ देखने को नहीं मिल पाया एंड अब फिर से दो सौ बत्तीस रुपये की रेंज में आपको ये ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है। अब Tata Power को दोस्तों अगर आप समझेंगे तो ये आप ज़रूर देखते हैं कि देखिए Tata Power की मार्केट कैप 74,000 करोड़ रुपए की है, भले अभी दो सौ तैंतीस रुपये पे ट्रेड कर रहा है, लेकिन बावन हफ्तों का ही टू नाइन्टी एट का है। सत्तर रुपये की बुक वैल्यू है इसकी। अब रिटर्न ऑन इक्विटी की अगर मैं बात करता हूँ तो रिटर्न ऑन इक्विटी इतना नहीं है, एट पॉइंट फोर टू परसेंट का ही आपको रिटर्न ऑन इक्विटी देखने को मिल रहा है। कंपनी के सेल्स 47,000 करोड़ की है तो उसमें कंपनी का मुनाफा 2145 करोड़ का है। ठीक है, अगर आप कंपनी की ऐसे देखेंगे तो इंट्रिंसिक वैल्यू सिर्फ 89.5 रुपीज़ निकल के आती है। ग्रोथ कंपनी की अच्छी है, प्रॉफिट ग्रोथ बहुत बढ़िया है। इंडस्ट्री की पी भी आप देखेंगे तो यहाँ पर 33 की है। अगर आप ईपीएस को भी पी से मल्टीप्लाई करके देखेंगे तो स्टॉक जिस पे ट्रेड करना चाहिए वो ऑलमोस्ट 371 रुपीज़ तक है। सो, जैसा मैंने कहा कि स्टॉक अभी एक अंडर वैल्यूड है। जरूर कंपनी का अभी फ्री कैश फ्लो कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलता है। Seven thousand eight hundred and eight crore का कंपनी के पास आपको देखने को मिलेगा, माइनस में फ्री कैश फ्लो दिखा रहा है तो डेफिनेटली उसमें नहीं है। बट इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए कंपनी बहुत बढ़िया है, बहुत स्ट्रॉन्ग है, बट स्टिल यहाँ पे अंडर परफॉर्म कर रही है। अगर मैं बात करता हूँ अंडर परफॉर्मेंस के बारे में तो अंडर परफॉर्मेंस इस जरिए कि स्टॉक वो ट्रेडिंग नहीं कर पा रहा है, वो अच्छे से इतना ट्रेड नहीं कर पा रहा है जितने बाकी पीयर्स कर रहे हैं, राइट। अब अगर प्रोज एंड कॉन्स आप समझिए, कंपनी का गुड क्वार्टर आता हुआ देखने को मिला, कंपनी की डिविडेंड पे आउट ठीक है, लेकिन यहाँ पे दिक्कत है क्या है कि वो अपनी बुक वैल्यू से 3 टाइम्स ट्रेड करता है, लो इंटरेस्ट कवरेज है। जैसा मैंने कहा कि कंपनी की सेल्स ग्रोथ पुअर देखने को मिल रही है, टैक्स रेट लो है, कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत इंपॉर्टेंट है कि दोस्तों कंपनी के शेयर आपको कितना रिटर्न दे पा रहे हैं। तो लास्ट थ्री ईयर्स में मात्र 5.53 परसेंट, तो इतना ज़्यादा देखिए रिटर्न ऑन इक्विटी अगर आपको लो देखने को मिलता है तो ये दिक्कत वाली बात है। अर्निंग्स भली कंपनी की आती हुई देखने को मिली, लेकिन इसमें अदर इनकम से ज़्यादा कंपनी को सोर्स था वो था three seven nine nine crore का, राइट। दोस्तों अगर आप देखेंगे अभी कंपनी के हाल ही में इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करता हूँ तो इन्वेस्टमेंट कंपनी ने इस बार चौदह हज़ार एक सौ साठ करोड़, देखिए इन्वेस्टमेंट इस क्वार्टर से इस क्वार्टर में काफ़ी कम हो गए थे, लेकिन अब अगर आप देखेंगे तो कंपनी मोस्टली पैसा कहाँ खर्च कर रही है, इन्वेस्ट कर रही है। उसका पैसों को देखिए इन्वेस्ट करेगी तब जाके यहाँ पर डेफिनेटली रिटर्न्स मिलेगा। आप अदर एसेट्स देखेंगे कंपनी के तो डेफिनेटली बढ़ते हुए देखने को मिल रहे हैं। अदर एसेट्स में क्या क्या आ गया, inventory, trade receivables, cash and cash equivalents, ये सब आपको आते हुए देखने को मिलते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। तो अभी देखिए दिक्कतें क्या हो रही है कि स्टॉक कोशिश कर रहा है बढ़ने का, बट लेवल्स का बहुत इंपॉर्टेंट है, लेवल्स नहीं बढ़ पा रहे हैं। दूसरी बात क्या है कि देखिए स्टॉक के अंदर अभी अगर आप नंबर्स में देखेंगे तो एक बात आपको साफ साफ देखने को मिली, कंपनी की जो अर्निंग्स थी उसमें अदर इनकम बढ़ी। मैं ये बातें क्यों बता रहा हूँ, बिकॉज देखिए इफेक्ट जो है उसका मुझे लगता है कि अभी उस पर आता हुआ देखने को मिल रहा है, राइट। नंबर्स आप डेफिनेटली प्रॉफिट के फिगर से देखेंगे तो बहुत बढ़िया था, लेकिन क्योंकि अदर अर्निंग्स बढ़ती हुई देखने को मिलती है, अदर इनकम से कंपनी का प्रॉफिट यहाँ पे इनकम बढ़ती हुई देखने को मिलती है, तो वो एक दिक्कत वाली बात होती है। क्योंकि ये दिक्कत वाली बात है कि कंपनी का जो नेट कैश फ्लो है, नेट कैश फ्लो जिसकी मैं बात करता हूँ, वो दोस्तों अभी नेगेटिव में 741 करोड़ नेगेटिव में चलता हुआ देखने को मिल रहा है। मैं किसकी बात कर रहा हूँ, मार्च 2022 की। तो ये दिक्कत वाली बात है दोस्तों। अगर कंपनी का जो कैश फ्लो है वो पॉजिटिव होता हुआ देखने को मिलेगा तो वो बहुत बड़े संकेत है, लेकिन अगर नेगेटिव रहता हुआ देखने को मिलेगा तो ये दिक्कत वाली बात है। ऑपरेटिंग एक्टिविटी में तो देखिए अगर आप देखेंगे six six nine three crore का पॉजिटिव में, लेकिन जो पहले इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में कंपनी का प्रॉफिट में कैश फ्लो था नाइन नाइन्टी थ्री करोड़ का, वो six two five zero crore negative में चले गया है। सी कैश फ्लो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिनको नहीं पता है बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अच्छी बात है कि कंपनी फाइनेंसिंग एक्टिविटी को पे जल्दी से जल्दी काम कर रही है। जो पहले seven six zero three crore negative में था, अब one one eight three crore negative पे लाए, तो ये काम करती हुई देखने को मिल रही है। लेकिन अभी भी 740 करोड़ रुपए कंपनी अगर आप देखेंगे जो नेट कैश फ्लो है वो नेगेटिव में है। नेट कैश फ्लो अगर नेगेटिव में होता है तो ये दिक्कत वाले संकेत होते हैं, ये साफ साफ है। बट मुझे लगता है कि हो सकता है कि आने वाले क्वार्टर्स में कंपनी का जो कैश फ्लो है वो पॉजिटिव टर्न हो जाए। अब सबसे बड़ा क्वेश्चन दोस्तों निकल के आता है कि ये जो गिरावट आपको देखने को मिली है, is this opportunity to buy, क्या इन लेवल्स पर हम बाइंग कर सकते हैं अडानी, माफ़ करेगा Tata Power के ऊपर? बिकॉज अगर आप देखेंगे इसके पीयर कंपैरिजन में दूसरे स्टॉक जैसे अडानी पावर हो गया, ये अडानी पावर जिस प्रकार से दोस्तों काम करता हुआ देखने को मिला, जिस प्रकार के रिटर्न्स देता हुआ देखने को मिला, डेफिनेटली बहुत कमेंट निकल के आते हैं कि सर क्या करें, अडानी पावर इतना अच्छा कर रहा है बट Tata Power बिल्कुल नहीं कर पा रहा। तो इसमें कोई डाउट नहीं है, बिकॉज एक टाइम पे Tata Power अडानी पावर की मार्केट कैप ऑलमोस्ट सेम हुआ करती थी। स्टॉक की प्राइस अगर आप देखेंगे एक समय में Tata Power की बहुत ज़्यादा थी अडानी पावर से, बट जिस प्रकार का उसमें मूव आता हुआ देखने को मिला वो तो फिनोमिनल है, बट Tata Power इस प्रकार का ट्रेड नहीं कर पा रहा है। तो अब करना क्या चाहिए, ये आपके दिमाग में ज़रूर क्वेश्चन होगा, तो इसी के ऊपर बात करते हैं। तो देखिए Tata Power की अगर बात करें तो ऐसा नहीं कि देखिए शेयर ने बिल्कुल तेज़ी नहीं दिखाई, लास्ट सिक्स मंथ्स में three point one eight percent ऊपर है, ठीक है। लास्ट सिक्स मंथ्स कितने बुरे रहते हुए देखने को मिले, अभी ज़रूर मार्केट पॉजिटिव में आया, लेकिन यहाँ पर भी आपको गिरावट तो आती हुई देखने को मिली, ऐसा नहीं है, लेकिन तेज़ी भी हुई, राइट। लेकिन अब इंपॉर्टेंट क्या है कि देखिए Tata Power जिस प्रकार से दोस्तों अपने हाई से अभी भी काफ़ी पीछे चल रहा है, मुझे लगता है कि Tata Power के अंदर आपको अभी इन लेवल्स पर वेट करना चाहिए, होल्ड करना चाहिए। देखिए स्टॉक में आपने इतना टाइम दिया है तो और टाइम दीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको ये कहूँगा, क्योंकि मैक्स रिटर्न्स आप देखेंगे Tata Power के तो वो two one seven five percent के, लेकिन मोस्टली रिटर्न्स कब आए, यहाँ से यहाँ तक के, राइट। ये जो पीरियड रहता हुआ देखने को मिला Tata Power का, वो डेफिनेटली बहुत बढ़िया था। ये कौन से पीरियड की मैं बात कर रहा हूँ, ये बात कर रहा हूँ मैं ऑलमोस्ट दोस्तों फरवरी 2020 या फिर कहूँ मई 2020 लगाकर ये आपको देखने को मिलेगा 13 मई 2022 तक का 681%, दो साल में 680% के रिटर्न्स दिए, ठीक है। लेकिन अगर आप यहाँ से यहाँ तक देखेंगे तो यहाँ से यहाँ तक कितने इतने साल हो गए हो गए 2007 से ऑलमोस्ट आप देखने को मिलेगा 29 मई 2020 तक 60% नीचे था। तो पेशेंस दोस्तों कभी कभार स्टॉक बहुत टेस्ट करता है, मुझे लगता है कि अभी वही टेस्ट करता हुआ देखने को मिल रहा है। ऐसा टाइम पीरियड नहीं आने वाला कि सालों तक बढ़ेगा ही नहीं, लेकिन जैसा मैंने कहा कि थोड़ा सा टाइम आपको देना पड़ेगा। अच्छी कंपनी है Tata Power, इसमें कोई डाउट नहीं है, बहुत बढ़िया करती है, इसमें कोई डाउट नहीं है, लेकिन वही बात है कि थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा। लेवल्स का अपने बहुत मायने होते हैं, लेकिन इस बार भी अगर आप देखेंगे तो वो लेवल्स को क्रॉस नहीं कर पाया। इस बार हमको देखना पड़ेगा कि इस बार दो सौ पैंतीस, दो सौ सैंतीस रुपये के लेवल को किस प्रकार से क्रॉस करता है। लेकिन उसके बाद ये है कि 245, 250 तक के लेवल क्या पहले आएंगे, तो मुझे लगता है कि ज़रूर उसके चांसेस ज़्यादा है। लेकिन अगर मार्केट यहाँ से और बुरा हो जाता है, थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग और बन जाती है, तो स्टॉक के लिए यही है कि दो सौ अट्ठाईस रुपये के बिलो जाए। अगर 228 के बिलो चले गया तो बहुत चांसेस है कि दो सौ बीस रुपये के लेवल आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये बात इंपॉर्टेंट है। अदरवाइज मेरी सलाह तो यही कि अगर आप यहाँ पे चाहें तो डेफिनेटली बाय के बारे में विचार कर सकते हैं। एंड अगर यहाँ पर आपको चाहना है तो मैं तो ये कहूँगा डेफिनेटली ओवरऑल होल्ड करना ज़्यादा बढ़िया रहेगा, ज़्यादा प्रेफरेबल रहेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। Thank you friends for watching this video.